हेलो एव्रीवन वेल्पम तो माई चैनल इन यूनिक जनल नोलीज फ्रेंट्स आज में आपको बताऊंगा के आप वर्ड़ेस के अंदर टेस्टिफाई कंटेंड को कैसे पर सकते हैं अब जुड़े रही है आप मेरे साथ और आगे तक आप हमारे वीडियो को देखें आपने तक में सब्सक्राइब कर लें और वाला बटन दबाद है तो फ्रेंट्स अब वीडियो कोड़ते हैं अब आपको हमारे चैनल में जाना होगा यह हम खोल लेते हैं अब अपना वर्डप्रेस बढ़े असान तरी से मैं आपको बताऊंगा यह हमारी पोस्ट हो गई है मैं आपको पोस्ट दिखायता हूं कर देखिए थोड़ा नहीं चल रहा है थोड़ा सा वेट करना होगा हमें तो फ्रेंट यह सकते हैं हमारे आप चैनल खुल चुका है यह जस्टिफाई नहीं है आप इसको जस्टिफाई कैसे करेंगे कि देखें यहां पर यह जस्टिफाई नहीं है बिल्कुल भी तो फ्रेंट सबसे पहले आपको प्लागिन में जाना है ना पर हमें प्लागिन डाउन्वोड करना होगा एड़नीप जाएंगे यहां पर दिखेंगे डीट इस इकल टू कि देखेंगे यहां पर आपको दूस्टिफाई लिखना है और इस तरह का प्लागिन आपके सामने एक आजाएगा तो प्लागिन को आपको इंस्टोल कर लेना है थोड़ा सा वक्त लेगा नेट पॉस्ट चल रहा है यहां पर इंस्टोल हो चुका है हमें से एक्टिवेट कर देता हूं फ्राइंट्स अवारा यहाँ पर यह प्लागिन एक्टिवेट हो चुका है कि अब मैं यहां पर सेटिंग जाना होगा इंस्ट कई अपर यहांपर शेटिंग पर रहाई पर किलिक करेंगे कि यहां पर हमारा प्लग इन आ चुका है कि यहां पर इस तरह का पेच खु़ी चुका है और फिर आपको यहां पर कि विदाउट अंडरलाइन एंड जस्टिफाई बटन में कायक उप्शन डिफॉल्ट रिएड और रीड़न जस्टिफाई उनली तो फ्रेंड इसमें आपको बीच वालाई करना है इसमें आपकी अंडरलाइन इंप यहां पर इसको हम सेव कर देंगे यह हमारा यहां पर सेव हो चुका है फिर हम वापस पोस्ट में जाएंगे आफ इसमें काट जैता हूं पोस्ट में आते हैं वापस हम और पॉस्ट अडिक्ट अपर अप्शन आ चुका है इसको मैं आपको दिखाता हूँ नहां पर अधिया फ्रेंड हमने पहले आपको दूसरा उप्शन होता है तो इसी तरह से आपको एड़ान्स वाला आप्शन बताऊंगा इसी तरह से आपको एक और प्लग-इन इंस्टोल कर लेना है वो प्लग-इन में अनिस्टोल कर दूँगा वह उन्हीं आपको समझाने के लिए बत कि यहां आप पर इंस्टोल हो चुका है और इसका अम एक्टिवेट कर लेते हैं अचैनल कर लिए नहीं आपको अधिवारे आपको चुनल कर लें